बिस्मिल्ला राम्हान रहीम आस्वालेकूम डियर एस्पिरेंट्स आज हम नेशनल हाईवे सेफ्टी ओर्डिनेस 2000 का लेक्चर नॉम्बर 40 स्टार्ट करेंगे और इस्टे पहले कि हम लेक्चर स्टार्ट करें आप सब एस्पिरेंट्स को बता दूं कि आप हमारे इस पैट्रोल अफिसर के सेशन को और नेशनल हाईवे सेफ्टी ओर्डिनेस के कम्प्लीट लेक्चर की जो सिरीज है उसको जोईन कर सकते हैं आप अगर कोर्स जोईन करना जाते हैं हमारा तो हम आउनलाइन www.howardacademy.com से आउनलाइन लेक्चर प्रवाइड करते हैं जैसे के आप ये लेक्चर देखेंगे इसी तरीके से कम्प्लीट जो लेक्चर होते हैं वो वेबसाइट पे अक्सेसिबल होते हैं और आपको कलास लेना लाजमी है उसके लिए औ और आज हम लेक्चर नंबर 40 और इसमें हम कवर करेंगे सेक्शन नंबर 54 से आन बार्ड इसमें तीन चार सेक्शन हैं छोटे छोटे हैं लेकिन हम ये चीज़े सीखना समाईना जरूरी है तो राइडिंग आन रनिंग बोर्स अब एक गाड़ी है ये आपके पास गाड़ी ह प्रवाज ड्राइंग इतने अच्छी नहीं बनती यहां पर तो आप यह अजूम कर लें ठीक है जी और ये रनिंग बोर्ड है मतलब इसके ये तो प्रपर इसके अंदर सीटे हैं ना सीटें के इलावा जितनी इसकी जगा होगी वो रनिंग बोर्ड कहलाएगी तो यहां पर ड्राइवर होगा तो ड्राइवर जो है वो जितनी भी जो जो भी पैसेंजर्स हैं या गड़ी है तो प्रापर जो उनकी जगा उसी पर ही लोग बैठेंगे जो उनकी जगा बनी हुई है स्पैसे पे इसके इलावा आप जो नका स्टेंड है जहां पर चड़ने की वह लेडर होती है उस पे खड़े हो ना यहां से गाड़ी चलती हुई विजिबल बहर से वो तो कोई भी इस तरह उस पे सवार नहीं होगा तो यह जो विजीबल होगा जो भी जगा यहां से हो यहां से हो इसके साइडें हो तो उसको रनिंग बोर्ड कहेंगे नो परसन ड्राइविंग और बीइंग इन चार्ज आफ ए मोटर वीकल जो गाड़ी चला रहा है मोटर वीकल चला रहा है और ने नेशनल हाईवे शल कैरी एनी परसन और परमिट एनी परसन तो कैरी ना तो वो खुद इस तरह इजादत दे ना किसी दूसरे फर्द को या शख्स को इजादत दे कि वो करे और जो खुद सवार है जो चड़ने वाला है जो सवारी की तौर पे पैसेंजर की तौर पे वो भी खुद को रोके किसे on the running board और otherwise than within the body of the vehicle कि वो गाड़ी के अंदर बैठे गाड़ी के बाहर ना बैठे जो उसकी body बाहर रन का रही है obstruction to driver obstruction का मतलब बता है रुकावट होना तो driver के लिए कोई रुकावट नहीं होने चाहिए इसका मतलब यह हुआ no person driving a road vehicle on the national highway shall allow any person to stand or sit or be placed in such a manner or position to hamper the driver in control of the vehicle कि वो किसी सवारी को इस तरीके से ना बिठाएगा ना खड़ा करेगा ना उसको ऐसी position में बैठने देगा कि वो driver जो गेर लगाता है या उसकी तबज्जो तक्सीम हो या वो divert हो या अब्स्टक्ट हो तो उसको गाड़ी चलाने में कोई भी मसला नहीं आना चाहिए हर चीज इस तरीके से उसके इर्दगिद मैनेज होनी चाहिए इसके इलावा stationary vehicles stationary का मतलब होता है साकित वेहिकल का मतलब गाड़ी यानिके गाड़ी खड़ी करने की इजादत नहीं इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह बनता है और allow the vehicle to remain stationary के national highway पे बिला वजा या public place पे गाड़ी खड़ी करनी की इजादत नहीं है unless there is in the driver's seat a person duly licensed to drive the vehicle हाँ अगर driver जो है चलाने वाला जिसके पास license मौझूद है और वो seat पे बैठा हो तो रोकनी पड़ जाए थोड़ी दिर के लिए मजबूरी की वज़े से तो रोक सकता है otherwise यह नहीं है कि आप उसको public place पे या कहीं road पे चलते हुए गाड़ी को रोकें और seat से उतर जाएं और unless the mechanism has been stopped and brakes applied और यह भी ज़रूरी है कि जो mechanically गाड़ी चल रही है उसको off करें और side पे करें जो प्रापर तरह के कार है और such other measures taken to ensure that the vehicle cannot accidentally put into motion in the absence of a driver कि गाड़ी को इस तरीके से रोकें जब मजबूरी है कि वो driver अगर नहीं बैठा तो automatically गाड़ी चल न जाए यानि कि उसको proper उसका lock करें उसकी brake जो है पिछली वो भी apply करें hand brake भी apply करें और उसको off करें proper switch off करें ताकि वो move ना करें इसके बाद है section 57 two wheel motor vehicle two wheel कौन सी होती है motor vehicle आपको पता है motor होनी चाहिए उसमें और और इसका trick कार यही हो सकता है इसके लिए motorcycle का ही इसको symbol कहा गया है तो motorcycle के लिए यहां पर बात की गई है तो क्या कहा गया है इसके बारे में अब देखते हैं no driver और half a motorcycle driving on national highway shell carry more than one person के जो driver है गाड़ी motorcycle चला रहा है वो एक से ज़्यादा सवारी को allow नहीं करेगा अपने इलावा यानि कि अपने इलावा एक बंदे को इजादे देगा in addition to himself and no person should allow himself to be carried otherwise कि अगर फ़र्ज किया आप किसी motorcycle वाले के साथ बैठे हुए हैं और वो किसी और को allow करता है कि आप भी साथ बैठ जाए यानि कि थर्ड बंदे को allow करता है तो वो बंदा जो पहले बैठा है वो दूसरे आने वाले को या तो allow ना करें या खुद उतर जाए यानि कि इस तरह का जो डूल को वालेट ना करें यानि कि एक ड्राइवर हो उसके साथ एक ही बंदा बैठा हूँ अगर वो ना माने तो आप उतर जाए यानि कि उसमें हर एक बराबर का दिमादार है अगर अल्रेड़ी तो बैठे हुए हुए तो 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 प्रापर सीट बन होनी चाहिए वहीं पर बैठा होना चाहिए यहीं यह नहीं है कि उसके जो पीछे एक कैरियर टाइप बना होता है तो उस पर भी बन्दा बैठ जाए तो ऐसा नहीं करना यह खिलाफ कानून है नो परसंचल ड्राइव और बी कैरेट ओन मोटसाइकल एक्सेप्ट वैन ही इस वेरिंग ए क्रेश हेलमेट कोई भी मोटसाइकल नेशनल हाई वी पर ना लेके जाए ना चलाए जब तक कि उसने हेलमेट ना पहन हो यानि कि हेलमेट का इस्तमाल भी जुरूरी है तो आज के ल